सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। न्यूजीलैंड और भारत के बीच दूसरा मुकाबला शनिवार 4 नवंबर को राजकोट के SCA स्टेडियम में खेला जाएगा, जहां Virat and company Kiwi team के खिलाफ पहली बार टी ट्वेंटी श्रृंखला जीतने के इरादे से मैदान पर उतरेंगी। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको उन ग्यारह खिलाड़ियों के नाम के बारे में बताएंगे जो राजकोट में प्लेइंग XI का हिस्सा हो सकते हैं। आइये डालते हैं एक नजर टीम इंडिया की प्लेयिंग XI पर। पारी की शुरुआत करने की जिम्मेदारी टीम इंडिया के गब्बर शिखर धवन के कंधों पर ही रहेंगी। दिल्ली में धवन का प्रदर्शन बेहद ही काबिले तारीफ रहा था। टीम को एक तेज शुरुआत दिलाने में शिखर ने पूरी मदद की थी और 80 रनों की शानदार पारी खेली थी। राजकोट में भी गब्बर अपना रौद्र रूप दिखाने को एक बार फिर से बेताब रहेंगे। शिखर धवन के साथ बतौर सलामी बल्लेबाज पारी की शुरुआत करने की जिम्मेदारी टीम के उपकप्तान और शानदार फॉर्म में चल रहे रोहित शर्मा के ऊपर रहेंगी। दिल्ली में भी रोहित के बल्ले की पूरी गरज देखने को मिली थी और उन्होंने शानदार 80 रनों की पारी खेली थी। जब से रोहित को टीम का उपकप्तान नियुक्त किया गया है, तब से उनकी बल्लेबाजी में चार चांद लग गए हैं। कप्तान की भूमिका में हर बार की तरह इस बार भी दिग्गज विराट कोहली ही दिखाई देंगे। मौजूदा समय में विराट कोहली ने अपनी दमदार बल्लेबाजी के साथ-साथ अपनी शानदार कप्तानी से सभी का दिल जीता है। राजकोट में कोहली जरूर ये श्रृंखला जीतने के इरादे से मैदान पर उतरेंगे। राजकोट में टीम में यह एक सबसे बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। टीम में श्रेयस अय्यर के स्थान पर अनुभवी दिनेश कार्तिक को अंतिम ग्यारह में मौका दिया जा सकता है। इसकी एक बड़ी वजह राजकोट का मैदान दिनेश कार्तिक का होम ग्राउंड होना बन सकता है। आईपीएल में दिनेश कार्तिक गुजरात लायंस से खेलते हैं और इस कारण यह उनका घरेलू मैदान भी है। ऐसे में कप्तान विराट जरूर उनके अनुभव का फायदा उठाना चाहेंगे। विकेट कीपिंग और मध्य क्रम में बल्लेबाजी करने का कार्यभार अनुभवी और टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के ऊपर रहेगा। दिल्ली में टी ट्वेंटी के दौरान महेंद्र सिंह धोनी का स्ट्राइक रेट 350 का रहा था और अपनी चतुराई भरी कीपिंग से भी धोनी ने सभी का ध्यान खींचा था। राजकोट में भी धोनी टीम में खेलते हुए दिखाई देंगे। स्पिन गेंदबाजी का दारोमदार लोकल बॉय अक्षर पटेल संभालते हुए दिखाई देंगे। दिल्ली में हुए टी ट्वेंटी मुकाबले में अक्षर पटेल ने अपनी दमदार गेंदबाजी से सभी का दिल जीता था। अक्षर ने न सिर्फ मैच में सबसे किफायती गेंदबाजी की थी बल्कि दो कीवी बल्लेबाजों का शिकार भी किया था। राजकोट में भी अक्षर कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। अक्षर पटेल के साथ दूसरे स्पिन गेंदबाज के युवा खिलाड़ी युजवेंद्र चहल दिखाई देंगे।
जब से चहल ने देश के लिए टी ट्वेंटी क्रिकेट खेलना शुरू किया है, तब से उनका प्रदर्शन देखते ही बनता है। टी ट्वेंटी मैच में उनके बिना मैदान पर उतरने का ख्याल भी कप्तान और टीम मैनेजमेंट के जहन में नहीं आता। अब देखना यह बड़ा ही दिलचस्प रहेगा कि राजकोट में चहल कैसा प्रदर्शन करते हैं। तेजी के साथ रन बनाने की जिम्मेदारी ऑलराउंडर हार्दिक पंड्या निभाते हुए दिखाई देंगे। दिल्ली में हार्दिक अपने बल्ले से कोई चमक नहीं छोड़ सके थे, लेकिन बतौर फील्डर एक अद्भुत कैच पकड़कर हार्दिक ने सभी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया था। गुजरात का होने के नाते यह हार्दिक पंड्या घरेलू मैदान भी कहा जा सकता है। बल्लेबाजी और स्पिन डिपार्टमेंट के बाद अब बारी आती है तेज गेंदबाजी की। तेज गेंदबाजी की जिम्मेदारी और आक्रमण की कमान शानदार लय में चल रहे भुवनेश्वर कुमार ही संभालते हुए दिखाई देंगे। भुवी पिछले काफी समय से लगातार टीम इंडिया के लिए खेल रहे हैं और टीम को चैंपियन बनाने में उन्होंने अपना पूरा पूरा योगदान दिया है। इस बार सभी की नजरें उन्हीं पर बनी रहेंगी। भुवनेश्वर कुमार के साथ बतौर तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह दिखाई देंगे। आशीष नेहरा के संन्यास के बाद अब टी ट्वेंटी क्रिकेट के डेथ ओवर में शानदार गेंदबाजी करने का सारा जिम्मा अब बुमराह के युवा और जोशीले कंधों पर। अब जसप्रीत बुमराह ने अभी तक अपने प्रदर्शन से सभी का दिल जीता है। आशा करते हैं कि आगे भी उनका प्रदर्शन प्रभावशाली ही रहेगा। जी हाँ, न्यूजीलैंड के खिलाफ अंतिम ग्यारह में एक दूसरा बड़ा बदलाव मोहम्मद सिराज के रूप में देखने को मिल सकता है। आशीष नेहरा के संन्यास के बाद टीम में एक स्थान खाली हो गया है और मौजूदा समय में तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज बढ़िया फॉर्म में हैं। ऐसे में राजकोट में उनका अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू देखने को मिल सकता है। आपके मुताबिक क्या इस टीम में कोई बदलाव होना चाहिए या नहीं, अपनी राय हमें नीचे कमेंट में जरूर दीजिएगा। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।